हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने lava yuva 3 pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी आपके फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, सबसे पहले अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो गया, ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो प्रॉब्लम जो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों अगला काम करना क्या है, देखिए आपको अपने फोन का ना स्टेटस बार ये ओपन करना है। इसमें अगर आपका मोबाइल फोन साइलेंट मोड पे अगर एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड से अपने फोन को हटा के रखना है। और ये भी आपको चेक करना है, अगर आपके मोबाइल फोन का ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा ना तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो आपको ब्लूटूथ को बंद रखना है। और ये भी आपको चेक करना है, अगर आपका मोबाइल फोन अगर एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो एयरप्लेन मोड को बंद रखना है। ये जो मैंने आपको तीन सेटिंग बताई है ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहती है तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपको इन तीनों सेटिंग को बंद करके रखना है। इन्हें आपको तब चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, बाकी समय इन्हें बंद करके रखना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला प्रोसेस आपको ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आ जाता है हमें पता भी नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अगर अपडेट नहीं रहता है तो इससे हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ छोटी मोटी कमियाँ आने लगती है। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है, देखिए सबसे पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू कर लेना है। फ़ोन का इंटरनेट चालू करने के बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड आना है, यहाँ पर आपको इस सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड इस सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। आपको जो है ना इस वाले पेज पर अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि मोबाइल फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो ध्यान रखिएगा मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत या दबाव या प्रेशर नहीं लगाना है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं और फोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस आपको ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फोन को रीसेट करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। फोन को रीसेट करने के लिए आपको फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड ये सिस्टम पर टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे delete all data factory reset पे आपको टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे, इससे आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर चले जाना, अपना फोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी ये साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं ना वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी के कारण आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा, ठीक है।